Hey friends, welcome back again to my gaming channel. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो का टॉपिक होने वाला है O B B twenty five update के बारे में। तो अभी तक आपको O B B twenty five की सारी अपडेट्स मिल गई होंगी, लेकिन कुछ ऐसी अपडेट्स हैं जो अभी तक गरेना ने मतलब शो नहीं की हैं, मतलब अभी काफ़ी लोगों को नहीं पता है, कुछ ही लोगों को पता है, तो वो सीक्रेट अपडेट कहलाती हैं। और ये भी एक ऐसा नहीं है कि ये छोटी सी अपडेट्स हैं तो इनसे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, इनसे बहुत सारा फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। तो कुछ उसी अपडेट के बारे में इस वीडियो में आपको बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो अगर अपनी फर्स्ट अपडेट की बात करें तो फर्स्ट अपडेट आ रही है हमारे न्यू इलाइट पास के चेंजेस को लेकर। तो जो अभी तक आप इलाइट पास का लुक देखते थे तो वो अब चेंज किया जाएगा। गरेना ने एक पहले भी बहुत बहुत पहले की बात है, अगर आप लोगों को याद हो तो एक गरेना ने एक टीजर लॉन्च किया था जिसमें उन्होंने दिखाया था कि इलाइट पास का थोड़ा लुक बदल दिया गया है, मतलब उसका जो इंटरफेस है वो बदल दिया गया। तो इस बार चांस है कि इलाइट पास का इंटरफेस बदल दिया जाए, मतलब जो भी आपके मिशन वगैरह होंगे वो चेंज कर दिए जाएंगे। और साथ ही साथ जैसे पबजी में वीकली मिशंस होते हैं तो उसी टाइप से कुछ हमारे इस Free Fire में भी अब वीकली मिशन ऐड किए जाएं। ये कुछ पॉसिबिलिटीज़ हैं जो गरेना ने अभी फुल तरीके से तो बाहर नहीं बताया है, लेकिन हाँ जो अभी सीक्रेट लीक पता चल रही है उससे ये चांस लग रहे हैं कि शायद वीकली मिशन भी आ जाएं। और अगर वीकली मिशन आएंगे तो वेटरन और इलाइट इन दो में से एक मिशन को हटाया जाएगा। और इलाइट पास का जो चेंजेस होगा उसी के बाद एक नई अपडेट आएगी रैंक को लेकर, ठीक है। तो रैंक का इंटरफेस भी कुछ चेंज हो सकता है, इसके भी पॉसिबिलिटीज हैं। और उसके साथ एक छोटी सी अपडेट और है कि जो हम लोग जैसे प्लेन में होते हैं तो जो किसी टाइम लीडर को अनफॉलो हो जाता है, ठीक है, जो लीडर होता है हमारा जो प्लेन से इजेक्ट करता है, तो अगर उसे धोखे से अनफॉलो हो गया या किसी वजह से अनफॉलो हो गया तो एक नया ऑप्शन आ जाएगा वहाँ पर कि उसे तुम फिर से फॉलो कर सकते हो। तो ये भी एक छोटा सा अपडेट है लेकिन काफ़ी अच्छा अपडेट है। तो नेक्स्ट अपडेट आ रही है हमारे कुछ ऐसे प्लेयर्स को लेकर जो कि हैं, जो कि अपने मतलब कस्टम हुड को बार बार चेंज करते हैं, ठीक है। तो देखो पबजी में भी ये फीचर है कि उनके दो कस्टम हुड रख सकते हो आप, एक पहले सेव कर लो और एक बाद में सेव कर लो, मतलब दो रख सकते हो। जो भी अगर जैसे एक बंदा है तो वो अगर दो कस्टम हुड ट्राई करना चाहता है तो वो भी कर सकता है। तो यही अब हमारे Free Fire पर भी आ, मतलब आने वाला है O B twenty five update के बाद। इसमें क्या होगा, इसमें आप जो भी कस्टम हुड एक पहले से खेल रहे हो, अगर आपको कोई नया कस्टम एच यू डी ट्राई करना है तो उस पर मतलब आप वो भी ट्राई कर सकते हो और आपका पहले वाला भी सेव रहेगा। तो अब करें क्लैश स्क्वाड के बारे में बात। देखो सी एस का न्यू सीजन आने वाला है, सी एस रैंक जो भी है अपना वो न्यू सीजन आएगा उसका। और इसी के साथ आपको इस बार जैसे पिछली बार आपको पिस्टल की स्किन मिलती थी, गोल्डन कलर की पिस्टल की स्किन मिलती थी, जो भी आप कट्टा वगैरह जो भी बोलो, तो उसी के साथ इस बार मिलेगी पी नाइन्टी की स्किन, ठीक है। पी नाइन्टी की गोल्डन स्किन मिलेगी, आप स्क्रीन पर देख सकते हो। ये तो गरेना ने बिल्कुल क्लियरली बोल दिया है।
तो इसी के साथ सी एस मैच में जो मैच मेकिंग होती है, जैसे किसी टाइम आपकी टीम अच्छी है तो सामने वाले की बेकार है, या सामने वाले की अच्छी है तो आपकी बिल्कुल बेकार है, तो इसे जो है गरेना फिक्स कर रहा है। मतलब आपको अपनी ही औकात के बंदे मिलेंगे। जैसे अगर आप 60 लेवल के हैं तो 60 लेवल के ही अराउंड आपको बंदे मिलेंगे। तो अब जो है आपको अपने ही तरह के बंदे से फाइट करनी होगी। पहले कभी-कभी ऐसा हो जाता था कि आपकी टीम लो है और सामने वाले की बहुत हाई, या आपकी हाई है तो सामने वाले की बहुत लो। तो अब ये ऐसा कुछ नहीं होगा, मतलब गरेना फिक्स कर रहा है इस चीज़ को। और उसके बाद एक इसी के साथ और आएगी अपडेट कि जो पहले से, जैसे अगर आप चार बंदे चार बंदे हो तो आपने अगर अपनी स्क्वाड बना ली है तो सामने वाले भी किसी अपनी स्क्वाड बनी हुई, मतलब अगर उनकी आपने पहले से बना रखी है स्क्वाड तो कभी-कभी आपको रैंडम बंदे मिल जाते थे, लेकिन अब आपको रैंडम नहीं मिलेंगी। अब अपोजिट टीम भी सामने मतलब स्क्वाड बनी होगी उसकी पहले से ही, वही आपको मिलेंगे। अगर आप रैंडमली खेलेंगे तो रैंडमली बंदे आएंगे, अगर आप स्क्वाड में मतलब पूरी स्क्वाड बना के खेलेंगे तो सामने वाले की भी स्क्वाड पहले से बनी हुई होगी, ठीक है। तो अब बात करते हैं देखो वेपन बैलेंस को लेकर। वेपन के बारे में आपको पता होगा कि न्यू वेक्टर आ रही है जो कि दोनों हाथों से चलेगी। मतलब ये बहुत मतलब क्या कहते हैं उसे, आई आई टी, हाँ सॉरी आई आई टी का क्वेश्चन है ये, आप याद रखना हमेशा कि Free Fire में दो हाथ से चलने वाली गन कौन सी है सबसे पहली। तो जब वहाँ पर पूछा जाए तो ये बताना कि वेक्टर गन है, ठीक है। तो ये दोनों हाथों से चलेगी, मतलब आपके दोनों हाथों में लड्डू होगा, ठीक है, उल्टा सीधा दोनों में हाथों में लड्डू होगा आपके। तो बस दोनों, ये तो हाँ चलो इसकी बात छोड़ो, ये तो हो गई एक फ़नी बात। अब आते हैं देखो वेपन में कुछ चेंजेस किया गया है वेपन को बैलेंस करने के लिए। सबसे पहले एम ए टू वी को लेकर, एम ए टू वी अभी तक काफ़ी जगह पर मतलब काफ़ी बार ऐसा हुआ है कि बंदों को जो है बहुत जल्दी मिल जाती है, सभी को ज़्यादातर जल्दी मिल जाती है गन। और इस गन के आगे ग्लोबल यार बेकार लगता है, मतलब ग्लोबल की औकात कतई गायब हो जाता है, मतलब उसका कुछ अस्तित्व ही नहीं रह जाता है कि वो उसकी इंपॉर्टेंस है गेम पर या नहीं है, क्योंकि जिसके हाथ में एम ए टू भी आ जाती है वो धड़ाधड़ ग्लोबल फोड़ता रहता है, ठीक है। तो गरेना इस चीज़ को फिक्स कर रहा है। वो अब एयर ड्रॉप में, हाँ ये एम ए टू भी सिर्फ आपको एयर ड्रॉप में ही देखने को मिलेगी। और इसके साथ ही M four A one, M four A one जो कि अभी तक बहुत बेकार गन हो गई थी स्टार्टिंग में, एम फोर ए वन काफ़ी अच्छी चली, लेकिन कुछ पिछले कुछ टाइम से जब से न्यू गन्स आ रही हैं उस टाइम से बंदे एम फोर ए वन पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो अब एम फोर ए वन को कुछ मतलब डैमेज बढ़ाया जाएगा, रेट ऑफ फायर भी बढ़ाया जाएगा, रिकॉल कम किया जाएगा, ठीक है। तो वो चेंजेस गरेना के ऊपर है कितना क्या करता है। अगर मेरे को कुछ ऐसा और मिलता है क्लू तो मैं आपको बता दूंगा। और उसी के साथ पी नाइन्टी में भी चेंजेस किए जा रहे हैं, खास तौर पर क्लोज रेंज के लिए। पी नाइन्टी को बंदे बिल्कुल नहीं उठाते हैं, मतलब बहुत कम ही चांस में बंदे उठाते हैं। तो अब पी नाइन्टी को जो है चेंज, मतलब पी नाइन्टी में चेंजेस किए जाएंगे, इसका डैमेज बढ़ाया जाएगा। तो अब बात करते हैं एडवांस वेपन्स को, ठीक है। अभी तक आपने नॉर्मल वेपन देखी, अब एडवांस वेपन, मतलब कि जो एडवांस वेपन, जो एडवांस अटैचमेंट्स आए थे कुछ टाइम पहले, जैसे बी एस एस का रिपर बुलेट हो गया, ए डब्ल्यू एम का पायरसर, और ऐसे ही बहुत सारे हैं जो कि मतलब जिनसे गन को, गन में इम्प्रूवमेंट होता है, ठीक है। तो वो आपको जो भी इक्विपमेंट होते हैं, अटैचमेंट सॉरी अटैचमेंट होते हैं, तो वो आपको कहीं मतलब इधर उधर पड़े हुए मिलते थे, ठीक है। कहीं पर गन है तो कहीं पर वो अटैचमेंट नहीं है, तो कहीं अटैचमेंट है तो कहीं गन नहीं है, ठीक। ऐसा बहुत बार होता था। तो गरेना इसको फिक्स कर रहा है और उसी के साथ गरेना न्यू गन्स लाएगा। जैसे आपको, आपके पास अगर एम वन फोर है तो, तो आपको रेज कोर चाहिए होगा उसे इम्प्रूवमेंट करने के लिए, ठीक है, रेज कोर चाहिए होगा। अब मानो आपको रेज कोर मिलता नहीं है तो, तो क्या वो गन बेकार ही है आपके लिए। तो उसी, उसी के लिए गरेना एडवांस वेपन ला रहा है, मतलब कि आपको एम वन फोर मिलेगी लेकिन उसमें रेज कोर पहले से लगा होगा, ठीक है। तो ये है मतलब एक टाइप के जो भी अटैचमेंट है गन में पहले से लगे होंगे वो, ठीक है। तो बस यही एक छोटी सी अपडेट है। तो फिलहाल अभी तक जो अपडेट्स बताई हैं इनमें से 90% अपडेट तो बिल्कुल रियल हैं, जो कि आपको अभी 25 के बाद देखने को मिलेंगी। और आई थिंक अभी तक आप लोगों को ऐसी अपडेट्स नहीं पता होंगी। हाँ, ये सब आप लोगों ने ये देख लिया होगा, न्यू पेट आ रहा है, new diamond royal, gold royal, ये सारे, ये सारे तो मतलब आप जनरली हो चुके हैं, सब चैनल पर मिल जाएंगे। लेकिन ये कुछ ऐसी अपडेट्स हैं जो सीक्रेट अपडेट्स हैं, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपकी फेवरेट अपडेट कौन सी है, ठीक है। और मेरी तो खास तौर पर अगर मैं अपनी बताऊं तो एम ए टू वी वाली है, ठीक है, एम ए टू वी और two A custom H U D setting की, मतलब M A two V air drop पे मिलेगी और कस्टम हुड अपना हम दो बना सकते हैं सभी लोग, ठीक है। तो मेरी ये दो फेवरेट अपडेट्स हैं। तो फिर चलो मिलेंगे कहीं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।